करें दोस्तों में दर खायर से होंगे एक बाप फिर में चानल श्राइजे.com पर आज सब्सक्राइब करती हूं आज में आप लोगों के लिए तिल की चटनी के रैसी पिलाएं इसके इंगे इसमें आपको बताएं चलू यह मैंने हाफ कप तिल रखके हुए है दमक टेस्ट के अकॉर्डिंग लिजागा और हाफ टीस्पून यह हींग रखा हुआ है और मुठी पर मैंने हरा धनिया लिया है तो हरी में थोड़ा से निगों में यूज़ करूंगी सब्सक्राइब करें मेरी फूट ब्लॉग को भी इसके लिंग डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है इसके लाव आप लोग मुझे इस्टाग्राम पर शायजे कर सकते हैं चले पर शुरू करते हैं पैन करम कर लिए और उसको बहुत चटनी होती है इस दोर भी करके आप इसको र इस सब चीजे में चटनी जार में डाल करके अच्छे से पीस लूगी तिल पीस में डाल देंगे हलका इंको अगर गरम हो तो पीस देंगे तो फिर थो ठंडा होना की जएगा दम गरम में डालिएगा नमक तिल जादे से इसमें आफ टीश्पून के असकास डालूँगी अलका सा पानी इसमें बहुत ज्यादा ने बास लिंट अफ़से पीस लेना रहा है चटनी अच्छे सब इस गई ये तो मैंने दो तीन टेबल स्मून पानी डाल दिया था बैस से ज्यादा ने रिवस ए ढ़र पतली हो जाएगी इसको भी आपको बार में निकाल कर दिखाते तो देखिए तेल की चटनी हाइबन का तयार है मैं जोर बताएगे रैस्पी आप लोग कैसे लगी आप लोग के लाइक सो कमेश कम देंज़ दा रहेगा शेयर करें में रैस्पी को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूले में जल्दी रैस्पी के साथ तक तक अपना ख् कि बाद वाजाब कि रिल्स्वाद कैना कि तक वी पादिप के लबू जिकान.